अरच्छन है तो बिहार या उत्ता परदेशिया जारखन में क्यों नहीं और इसके लिए मैंने लड़ाई लड़ा और मैं लड़ाई लड़ते लड़ते 2017 में एसास हो गया कि किसी के पीछे घूमने से आपको भीख मिल सकता है किसी को दया आजाएं तो आपको असिरवाद दे सकता है लेकिन आपका अधिकार नहीं देगा आपको अधिकार चाहिए तो लड़ना परेगा लड़ना परेगा और लड़ाई में तो होगा एक बार हरेंगे दो बार हरेंगे एक नएक दिन तो आपको जीतेंगे और हमने 2017 से लराई चालू किया और 2018 में हमने बिहार में एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया और मैं 2016 से उत्ता पर्देश में हूँ मैं 2016 से मैं इसे पहले भी मैं आपके आजब गाड में कर्चकरम कर चुका हूँ मैं 2016 में भी समाजिक संगठन के नाते पूरे भारत में अपने समाज को जोगने का मैंने काम किया फिर मुझे लगा कि एक जगप पहले बेस बनाना परेगा और फिर मैंने 2018 में एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया और 2019 में हमने चुनाव लरा यूपिय गठवंदन के साथ सफलता नहीं मिला फिर हमने मैनत किया और 2020 में बिहार में हमने इंडिये गठवंदन के साथ लरकर और बिहार में जो आज सरकार जो है वो आपकी सरकार है आपकी पार्टी की सरकार है आज बिहार में इंडिये की सरकार है भले आपके पास चारे विधायक है लेकिन जितना चोहतर विधायक वाले के पास पावर है उतना ही चार विधायक वाले का भी पावर है क्योंकि आप तो मालूम होगा कि बिहार में सरकार बनाने के लिए 122 विधायक की जरूरी होता है और बिहार में 125 विधायक है चोहतर वाले के पास जितना पावर है चोहतर वाला अगर कल हट जाए सरकार से तो सरकार गिर जाएगा उसी तरीके से चार वाले के पास भी उतना ही ताकत है कि चार हट गया तो बिहार का सरकार गिर जाएगा तो ये ताकत है आपके बेर में और हम लोगों ने आज माननीय मुक्त मंत्री स्री नितीश कुमार जी के नितरूत में बिहार में हमारी सरकार चल रहा है और हमने वहाँ पे निशास समाज को सर गज से उचा है और बिहार में निशास का सरकार है और जहाँ पे भी जो भी समस्या है उसको हम लोग sol करते हैं समाज के लिए मैं योजना बनाता हूँ समाज के लिए मैं काम कर रहा हूँ जो योजना कभी नहीं चल रहा था आज वो योजना बना रहा हूँ क्योंकि वो सरकार हमारी है आज बिहार में सबा दो लाग करोड रुपया का बजट बनता है और सबा दो लाग करोड का बजट जब बनता है उस बजट बनने के समय में आपका बेटा आपका भाई सनथ मला उस टेबल के बैठा रहता है और वो बिजट के बारे में बात करता है कि किस जाती के लिए, किस समाज के लिए, बिहार के विकास के लिए, कैसे काम करना उसके लिए डिसिजन लेता है आज बिहार में जब सरकार की बात होता एंडिये का, जहाँ पे चार खुर्ची लगता है जहाँ पे चार खुर्ची लगता है तो आज हमें ये कैसे मिला? ये ताकत कैसे मिला? ये हम लोगों ने लरा, इमांदारी से लरा, ने तो आजादी के 75 साल बीद गया है हमारा समाज दूसरे दूसरे पार्टी के पीछे घुम घुम कर एक टिकट के लिए, एक MLC के लिए, एक सांसत के टिकट के लिए सारी जिंदगी बिता देता था, अपना चफल घिल देता था, लेकिन उनको एक टिकट नसीब नहीं होता था, लेकिन बिहार में निसात का बेट परदेश से प्यार है मैंने 2016 उत्तव परदेश में भूम-गूम का देखा क्योंकि 2014 से पहले राजनित का मुझे ABCD नहीं पता था लेकिन 2014 से लेकर बिहार से लेकर उत्तव परदेश तक मैंने बहुत कुछ सीखा बहुत लोग अपने मिलें बहुत लोग पराय मिलें लेकिन मै आप लोगों के बीच में आया हूं कि उत्तर परदेश में भी निसाद का वो ताकत है कि उत्तर परदेश में भी जंडा गार सकता है। पहले राजा के घर में बच्चा जर्म लेता था, बड़ा बेटा होता था तो उसको राजा बनाया जाता था। लेकिन अभी लोग तंत्र है, जिसके पास जादा संख्या, जिसके पास जादा बोट है, वही बेक्ति जिसको चाहिए उसको राजा बनायेगा। आप पंचायतों में आप जिनको जादा भोट दे देंगे, वह मुखिया बन जाएगा। बिधान सवा में जिसको चुन लेंगे, वह बिधायक बन जाएगा। जिसके पास जादा बिधायक होगा, वह राज का मुखमंत्री बन जाएगा। लोग सवा में जिसको आप सांसद चुनेंगे जिसके पास जादा सांसद होगा वो देश का परधान मंतिरी चुनेगा और ये ताकत आप में है लेकिन आपने क्या किया दूसरे को चुनते आया लेकिन बिहार के निसाद ने अपने को चुना और अपने आपको सत्ता में पहु देवी जी का साधे दिवस था और हम लोगों ने मनाया कि प्लान किया कि पूरे उत्तर परदेश में हर मंडल में उनकी परतिमा 18 फिट का लगा जाए उनको मालेरपन किया जाए लेकिन आप सब को पता होगा कि आपके माता बहन आओ जो स्वर्गे हो चुके है उनको भी ये सर सम्मान नहीं दे रहा है तो हम लोगों को कैसे सरकार सम्मान देगा तो इसके लिए आपको अपना सरकार बनाना करेगा अपनी पार्टी को पहिचानना परेगा आज बिहार में हमने पूरे बिहार में जहां चाहां वहां पर काल्च करम हुओ हम तो अपने बंगला में भी 18 मा फूलन देवी का मैंने लगा के रखा किसी का ताकत नहीं कि दोत सकता है यही ताकत आप लोगों को भी उत्तर परदेश में बनाना परेगा और मैं जो देख रहां आओं कि उत्तर पर्देश में जो हमारे समाज समाज के पास जो ताकत है जो सुज्बुझ है जो काम करने का तरीका है जिस तरीके से हमारा समाज काइडर है उसी तरीके से अगर हमारा समाज मजगूती से 2022 में लडरेगा तो बिहार से ज़्यादा हम लोगों को फलब्धी उत्तर पर्देश में मिलने के लिए जाएगा साफिय। इसके लिए आप सभी को इक होना परेगा। मैंने इस तरीके से उत्तर पर्देश में जैसे जागरुख है अईसा अगर बिहार में जागरुक हो जाए तो निश्य तौर्बे आने वाले समय दो अजार पचीस में बिहार का मुख मंतरी निसाद का बेटा होगा और कोई नहीं होगा तो इसलिए लेकिन संगर्स करना पड़ेगा, बेगर संगर्स कि ये कुछ नहीं होगा, तो इसलिए आज देखिए आज उत्ताओ परदेश में, अब मैं तो देख रहा, उत्ताओ परदेश से बिहार से लेकर पूरे देश में निसाज अपने आपों मजगुत से खरा है, लेकिन जो हम लोगों का नित्रूत करता है जो जनता का नित्रूत करता है उसी में कमी है वो समय आने पे बिग जाता है आज हम 2022 में बिहार नहीं उत्तर परदेश आपको पता है कि जिसको दिल्ली में राज करना है वो उत्तर परदेश होके दिल्ली पहुंचता है उत्तर पर्देश इतना बड़ा पर्देश है कि 3-4 राजी का बराबर एक उत्तर पर्देश है और जिसको उत्तर पर्देश में ताकत हो वो दुनिया के हर सक्ति को वो जुका सकता है लेकिन अभी समय आया 2022 में चुनाब होना है हमें बड़े बड़े ताकत को जुकाना था उनसे बात करना था कि भाई आरप्षन दीजिए जो आपने वादा किया है आज हमारे लोगों को सम्मान दीजिए हमसे गटबंदन कीजिए आज हम आपको 15% भोड़ देंगे तो 15% सीट हमें भी मिलना चाहिए आज 200-430 सीट है 15% का मतलब 60 सीट है 60 सीट आपके पास आएगा 40-50 जीतिएगा आपके दम पे राज का सरकार चलेगा जब राज के सरकार आपसे नाइसाफी करेगा दो मिनिट में आप सरकार गिरा सकते आज हमें ये समझ होता करना था लेकिन हमारा नेता क्या किया एक M.L.C. में जुक गया जिसको अपने घुटने में जुकाना था अपने जूते में जुकाना था अब ऐसे जगा कर खुट जुक गया अब बताईए ये इसा होता है आज तो हम इंडिये के साथ है बिहार में लेकिन हमने कह दिया कि आपकी मेरी दोस्ती से बिहार में बिहार से बाहर आप से दोस्ती नहीं है बिहार से बाहर तो निसाथ से हम दोस्ती है निसाथ का बेटा है इसलिए गढ़ से कहते हैं कि मैं सनफ मिल्ला हूँ और होगा समझोता हमारी आरक्षन दीजिए हम आपके साथ है आरक्षन नहीं तो आप कुन मैं कुन आप अपने घर मैं अपने गर मैं अपने लोगों के साथ मस्तू डाल रोटी खा रहे नमक रोटी खा रहे 75 साल से हमारे पूरवज ने सपना को सकार करना ह। मैं तो हम लोगों लड़ा है लेकिन अपना हथियार को नहीं डालना है लेकिन यहां पर उत्ताफ परदेश में जब ही जो नेता मजगुत हुआ उनेता को खरीद लिया उसको गुमरा कर दिया उसको सिखा दिया एक विधायक एक MLC इस पर उनको जुका लेता है तो इसलिए साथियो ये बिहार से मैं उत्ताफ परदेश आया हूँ मुझे मंत्री ब भूल मत जाएएगा तो हम उनको बले क्या आपको मैं अभी मंत्री नज़र नहीं आ रहा हूँ मैं तो अभी मंत्री हूँ लेकिन मैं आपको याद करता हूँ आज मैंने एक हिसाब से पाiliट बोल दिया कि हम नहीं जा सकते हम बोले किसी भी हालत में जाना है बोला सर बहुत रिक्स होगा मुला रिक्स जो होगा होगा हम जब जंग पे दिख ले हैं तो क्या होगा मुझे उसका परवा नहीं है आप हमें लेके चलिए कि वहां पे हमारे माता बैन बरे संख्या में वहां हमारा इंजार कर रहा है आप अगर 20-25 पर्षिन रिक्स लेना है तो वो भी मैं धन्य बाद दूंदा कि उन्होंने भी रिक्स लेकर यहां पे लेकर आया और आप लोगों में भी मजगूती से यहां पे काम किया तो इसलिए साथियो पूरे बिहार उत्तर परदेश में अभी हम लोग काम कर रहे हैं पार्टी को भी